हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। मैं भी एकदम अच्छी हूँ। आज के वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ ऐसे दो काम जो कि हम गृहिणी को सुबह उठने के बाद ज़रूर करना चाहिए, जिससे हमारे घर में सुख समृद्धि बनी रहती है और ऐसे धन की भी कमी नहीं होती है और पति की भी बहुत तरक्की और उन्नति होती है। तो मेरे घर में ये नियम ज़रूर से ज़रूर फॉलो होता है, इसीलिए सोची कि चलो आप लोगों के साथ भी ये नियम शेयर करूँ, क्या पता आपके लिए भी हेल्पफुल रहे। तो ऐसे पानी का छींटा हमें अपने जो एंट्रेंस होती है मेन गेट के बाहर ऐसे करना होता है और माँ लक्ष्मी से हमें निवेदन करना होता है कि आप मेरे घर पे आइए, सुख समृद्धि के साथ आप निवास करिए। तो ऐसे हमें बोलना होता है। तो एक नियम है जो कि हम डेली ये फॉलो करते हैं। तो यहाँ पे देखिए आशवी भी सो करके उठ गई है और यहाँ पे देखिए एकदम रोने जैसा मूड पे आशवी, क्योंकि अब आशवी को ऐसा है कि अभी थोड़ा सा उसे दूध वगैरह चाहिए इसीलिए। तो अब मैं सोची हूँ कि आशवी के साथ थोड़ा सा आशवी को अच्छे से तेल मसाज कर दूँगी और तैयार कर दूँगी। उसके बाद में फिर आशवी का जो भी ब्रेकफास्ट वगैरह मुझे बनाना होगा तो वो मैं बनाऊंगी। तो यहाँ पे देखिए मैं आशवी को इस तरीके से अच्छे से तैयार कर दी हूँ और अभी क्या है कि आशवी को ना सर्दी लग गया है, तो इसलिए अभी मैं स्वेटर स्वेटर पहनाना शुरू कर दी हूँ और आशवी को बहुत ज़्यादा सर्दी खांसी भी हो गया है इसीलिए। और दूसरा नियम ये है कि हमेशा हमें उगते हुए सूरज को ऐसे जल चढ़ाना चाहिए और साथ ही साथ तुलसी माता को भी चढ़ाना चाहिए। और यहाँ पे आप देख सकते हैं आशवी कितना ज़्यादा ख़तरनाक हो गई है। अब गेट वगैरह बिल्कुल भी हम लोग खोल के नहीं रख सकते, वो सीधा बाहर आ जाती है और फिर अगर आशवी पे ध्यान ना दूँ तो फिर वो नीचे ही गिर जाएगी। तो ये सब चीज़ का भी अब हमें बहुत ही ज़्यादा ध्यान रखना होता है। तो अभी मैं आशवी को अंदर ले जाऊंगी, गेट वगैरह बंद कर लूँगी, उसके बाद में फिर मैं जो तुलसी माता है उनको जल चढ़ाऊँगी। तो दूसरा नियम हमारा यही है कि हमें रोज़ सूर्य भगवान को और तुलसी माता को जल चढ़ाना चाहिए। और जो हम तुलसी माता का अगर हम डेली पूजा करते हैं तो हमारे घर में कोई भी संकट नहीं आती। आप देखते हैं कि कभी-कभी जब होता है ना कि तुलसी माता, जो तुलसी के पौधा होता है वो सूखने लगता है, वो इसलिए ही होता है क्योंकि तुलसी माता कोई भी संकट होता है ना वो अपने ऊपर ले लेती है, इसीलिए तुलसी माता सूखने लगती है। तो इसीलिए हमें ना तुलसी माता का हमेशा पूजा करना चाहिए और हमेशा कोशिश करिएगा कि शाम को भी तुलसी माता पे दिया वगैरह दिखाने के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। और अगर घी पॉसिबल है तो घी से ही करिएगा, अगर नहीं पॉसिबल है तो जो आपकी मर्ज़ी है आप उससे अपना दिया अच्छे से बार सकते हैं और तुलसी माता का पूजा कर सकते हैं। और अगर हम तुलसी माता का पूजा डेली करते हैं तो कोई भी नेगेटिविटी नहीं आती है। तो बस गाइस ये दो नियम ज़रूर आप फॉलो करिएगा। तो चलिए अब टाइम हो गया है, अब हम आशवी के लिए ब्रेकफास्ट बनाते हैं।
तो गाइज़ और एक चीज़ मुझे ये बोलना था कि अभी आज मैं ब्रेकफास्ट नहीं बनाऊंगी हमारे लिए या फिर Husband के लिए, क्योंकि अभी Husband ka exam चल रहा है तो इसीलिए मैं डायरेक्ट ब्रंच बनाऊंगी। और टाइम बहुत ही ज़्यादा कम है क्योंकि Husband exam दे के जल्दी ही आ जाएंगे, तो इसीलिए मुझे सब चीज़ झटपट करना पड़ रहा है। इसीलिए जितना हो सके तो मैं आप लोगों के साथ इस वीडियो में शेयर करने का कोशिश करूँगी। तो यहाँ पर देखिए स्प्राउट्स है, तो मैं अपने लिए भी ब्रेकफास्ट नहीं बना रही हूँ, क्योंकि ऐसा होता है ना कि हम अकेले रहते हैं तो फिर सोचते कि क्या ही बनाएँ, तो छोड़ देते हैं, हम नहीं इतना ज़्यादा मेहनत करते हैं अपने लिए, इतना बनाने का मन भी नहीं करता है। तो इस चक्कर में मैं भी नहीं बना रही हूँ। तो इस तरीके से स्प्राउट था तो मैं सोची चलो स्प्राउट का ही चाट बना लेती हूँ और यही खा करके काम चलाऊँगी। और Husband तो जल्दी आ ही जाएंगे exam देने के बाद, तो फिर साथ में एक ही बार हम अच्छे से ब्रंच कर लेंगे। लेकिन ऐसा नहीं है कि हमें भूखे पेट ही रहना है इतने टाइम तक, कुछ ना कुछ हमें ज़रूर खाना है। तो मुझे ऐसा था कि स्प्राउट वगैरह ख़राब भी हो रहा था और बहुत दिन भी हो गया था, तो मैं इसलिए सोची कि आज स्प्राउट खा करके इसे हटा देती हूँ, ख़त्म करती हूँ। नहीं तो क्या होता है कभी-कभी ना फ्रीज़ में पड़ा पड़ा एकदम ख़राब हो जाता है, हम ध्यान ही नहीं देते हैं और लास्ट में क्या होता है हम फेंक देते हैं, तो ये चीज़ भी अच्छा नहीं है। इसीलिए मैं देखिए स्प्राउट था इतना सारा तो फिर ख़राब ही हो रहा था, तो मैं इस तरीके से यूज़ कर कर रही हूँ। और साथ ही साथ ना मैं धनिया पत्ता ज़रूर से ऐड करती हूँ गाइस। अगर आप धनिया पत्ता ऐड नहीं करते हैं तो एक बार ना ऐड करके देखिए, धनिया पत्ता ऐड करने के बाद ना इसका टेस्ट ही अलग हो जाता है। और यहाँ देखिए आशवी है ना किचन रूम में आ करके इतना परेशान करती है, हर चीज़ बस इधर से उधर गिराने लगती है और मेरा समेटने में ही टाइम चला जाता है। और आज ऐसे भी ज़्यादा टाइम नहीं है मेरे पास क्योंकि Husband जल्दी ही आएंगे तो ब्रंच वगैरह बनाना है। और यहाँ पे देखिए आशवी का भी ब्रेकफास्ट बनके तैयार हो गया है कि जो कि मैं बनाई थी ओट्स। तो ये ओट्स तो बहुत ही अच्छा ऑप्शन होता है, आशवी को मैं सुबह सुबह दे देती हूँ ताकि एकदम आशवी एनर्जी फील करती है और इसका पेट भी भरा हुआ रहता है। एक हैवी मील ही मील की तरह ही ये होता है। और मैं कम ही बनाई हूँ क्योंकि आशवी ना दोबारा नहीं खाती है, तो कई बार क्या होता है वेस्ट हो जाता है। तो मैं सोची कि चलो वेस्ट क्यों करना, कम ही बनाते हैं, जितना बनाते हैं उतना आशवी को अच्छे से हम खिला देंगे। लेकिन ऐसा होता है ना कि आप बच्चे लोग पूरा भी नहीं खाते हैं, उनका आदत होता है कुछ ना कुछ वो छोड़ ही देते हैं, कैसे कैसे करके हमें खिलाना पड़ता है, टाइम देना पड़ता है। तो गाइज़ और भी घर का काम बहुत सारा था वो भी मैं कर रही थी, लेकिन ये होता है ना कि अब कैमरा सेट करना पड़ता है, स्टैंड इधर से उधर करना होता है, तो बहुत सारा चीज़ पॉसिबल नहीं था। आज मेरे पास समय बहुत कम था और काम बहुत ज़्यादा था, तो हर चीज़ दिखाना पॉसिबल नहीं था। इसलिए सोची कि जो जो इम्पोर्टेंट है, जो जो आप आपको अच्छा लगेगा तो मैं बस वही वही चीज़ को इस वीडियो में रखी हूँ और दिखा रही हूँ। तो आशवी को भी मैं अब खिला दी हूँ और साथ ही साथ आशवी का मुंह हाथ सब कुछ अच्छे से मैं पोंछ लूँगी क्योंकि बहुत ही ज़्यादा चीटी चीटी भी होने लगता है अगर नहीं पोंछेंगे, और साथ ही में गंदा भी लगता है। तो अभी आशवी को मतलब अच्छे से खिला दी हूँ और आशवी का पेट भी अच्छे से अब भर गया है, तो वो इंजॉय करेगी, अपना खेलेगी। तो तब तक मैं अपना काम कर लूँगी फटाफट, जो मेरा लंच वाला ब्रंच वाला काम है इस तरीके से। एंड बाहर देखिए कितना ज़्यादा आंधी जैसा चल रहा था हवा, मतलब बहुत ही तेज़ हवा चल रहा था। तो अब मैं यहाँ पे आ गई हूँ बेडरूम में और फटाफट अभी मैं बेडिंग कर लूँगी।
क्योंकि मुझे ये होता है Husband के आने से पहले हमेशा बेड ठीक होना चाहिए, क्योंकि उनको बिल्कुल पसंद नहीं है कि बेड वगैरह एकदम बिखरा हो, जबकि आशवी के चक्कर में बेड बिखरा ही रहता है, क्योंकि उसको जब मैं बेड पे रखती हूँ तो अजीब मतलब इधर से गुड़कती है, इधर जाती है, उधर जाती है तो पूरा ख़राब कर देती है, लेकिन फिर भी मुझे ठीक करते रहना पड़ता है, क्योंकि Husband आते उनको एकदम पसंद नहीं है ऐसे मेसी बेड वगैरह। तो देखिए इसी तरीके से मैं अपना बेड को अच्छे से सेट कर लूँगी और बेडशीट मैं डेली डेली चेंज नहीं करती हूँ, वीक में एक बार ही चेंज करती हूँ। तो अभी मैं दो तीन दिन के बाद से फिर मैं अपना घर का सफाई भी करना स्टार्ट कर दूँगी, जो दिवाली का क्लीनिंग है। तो अभी जस्ट मैं Husband ka exam का ही वेट करी हूँ कि Husband ka exam ख़त्म हो जाएगा तो टेंशन वगैरह भी ख़त्म हो जाएगा, तो फिर हम थोड़ा क्लीनिंग भी कर लेंगे और साथ ही में थोड़ा Husband भी मेरा हो सके तो हेल्प करेंगे। ऐसे तो वो बिज़ी ही रहते हैं, लेकिन फिर भी स्टिल थोड़ा सा होप रहता है ना कि चलो थोड़ा सा हेल्प मिल जाएगा अगर वो फ्री रहेंगे तो। ऐसे तो कुछ ऐसे उम्मीद नहीं है कि वो कर ही देंगे, वो डिपेंड करते हैं उनके काम पे कि अगर वो फ्री है तभी कर पाते, लेकिन ऐसे मैं फोर्स नहीं करती हूँ। तो चलिए अब हम फटाफट लंच का जो हमारा ब्रंच वाला है वो तैयारी कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं भिंडी का भुजिया एंड बैंगन का भाजा बनाऊंगी। तो इसका कॉम्बिनेशन ना बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है, दाल भात और भुजिया भिंडी का और साथ ही साथ बैंगन का भाजा, तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो आज मेरा यही सिंपल ब्रंच होने वाला है। अब बस इंतज़ार है कि Husband कब आएंगे, क्योंकि वो बोले थे कि इतने समय तक आ जाएंगे और उस उतने समय तक मेरा लंच अभी तक अच्छे से कंप्लीट भी नहीं हुआ था। मुझे बस यही था कि अगर वो आ गए और खाना वगैरह बन के तैयार नहीं हुआ तो फिर बहुत ही अजीब लगता है, क्योंकि उनको स्टडी के लिए जाना है फिर से। इसीलिए मैं एकदम ऐसा था कि झटपट झटपट बनाऊँ। और एक बात गाइज़, अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार विज़िट किए हैं, मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जुड़ जाइए मेरी प्यारी सी यूट्यूब फैमिली में। और अभी देखिए Husband भी आ गए हैं और आशवी इतना ज़्यादा खुश हो जाती है ना, मुझे तो एकदम भूल जाती है। और पापा के साथ ये बस जहाँ इसके पापा ले जाएंगे वहाँ ये खुशी खुशी जाती है, एकदम शांत बच्चा बन करके। और यहाँ पे मेरा भिंडी का भुजिया तैयार नहीं हुआ था, रेडी नहीं था और साथ ही साथ भाजा भी नहीं था। तो बस Husband जब तक फ्रेश फ्रेश हो रहे थे तब तक मैं सोची कि फटाफट ये कर लूँ, क्योंकि लेट नहीं करना है, क्योंकि उन्हें स्टडी के लिए जाना है खाना खाने के बाद तुरंत, इसीलिए। तो बच्चे के साथ ना बहुत सारा चीज़ मैनेज करना ना बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट भी हो जाता है, क्योंकि क्या होता है कि वो सारा चीज़ इधर से उधर आशवी गिराते रहती है और फिर रोती भी है बीच में, तो फिर उसे भी बीच में संभालना पड़ता है, देखना पड़ता है और साथ ही साथ काम भी होता है। तो कई बार ना ऐसा होता है हमारा काम भी लेट हो जाता है, प्रॉपर टाइम से हो नहीं पाता है। तो ये सब चीज़ तो नॉर्मल है, ये इनिशियल डेज़ जब तक बच्चे छोटे हैं तो ये सब होगा ही, बड़े हो जाएंगे तो ऐसा कभी दिक्कत तो अब होने वाला है नहीं। तो ये कुछ दिन ऐसा होता ही है जिसमें हमें एडजस्ट करना होता है, बच्चे को भी संभालना होता है, घर का काम भी सारा करना पड़ता है और देखते देखते सारा चीज़ निपट भी जाता है और कैसे वक्त भी बीत जाता है पता नहीं चलता है। और यहाँ देखिए अभी तक इतना ज़्यादा मतलब हवा चल ही रहा था, आप देख ही सकते हैं कैसे पेड़ वगैरह का जो लीव्स वगैरह है कैसे एकदम ज़्यादा इधर से उधर हो रहा है। और देखिए यहाँ पे जो मेरा ब्रंच है बन करके तैयार हो गया है, भात, दाल, भिंडी का भुजिया और बैंगन का भरता।
तो बस गाइस आज के व्लॉग में इतना ही। I hope video आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। और जो जो मेरा करवा चौथ का व्लॉग नहीं देखे हैं तो जा करके फटाफट देख लीजिए। तब तक बाय बाय।